तफिल पाटिल जी, ती इश्वरिया जी, प्रने फुके जी, नाना पटोले जी, महादेवराव जानकर जी, बालो बहु धनोर कर जी, बी एल यादव जी, फिर्दोस मिर्दा जी, अभिजत वंजारी जी, अशोक जीवतोले जी, वीर बहादूर महतो जी, सचिन राजूर कर जी, केशो मांसाकी जी, बीहनुमंत राओ जी, शब्बिर एहमत जी, साथी में श्री जाजूला गवड जी, राओ जी, सभी मंचासीन, महानुभाव और उपस्तित सभी बहन और भाईयों, आज विशेश रूप से मैं डॉक्टर बबन राओ जी तायवाडे, इनका अभिन करना चाहता हूँ, कि लगातार उन्होंने पुरे देश में, OBC समाज को, एक साथ लाकर, OBC समाज की एक मजबूत आवाज तयार की, और आज, हम देख रहे हैं कि सभागार में भी, देश के सभी राज्यों से लोग उपस्तित है, और जिन 22 मांगो को यहाँ पर रखा गया है, मैं आपको अश्वस्त करना चाहता हूँ, कि जितनी मेरी क्षमता है, उस क्षमता के आधार पर, आपकी मांगो को उचित सरकार तक पहुचाने का प्रयास, मैं निश्चित रूप से करूँगा, यह विश्वास आप रखे, पिछले समय महाराष्टर में मुख्यमंत्री के रूप में, मुझे मौका मिला, और उस समय स्वतंत्र OBC मंत्राले हमने तयार किया, और मुझे यह कहते हुए खुशी है, 2014 से लेकर, 2022 तक महाराष्टर में OBC के हितके, पुल मिलाकर 22 निरणे हुए, तरकार के 22 निरणे, उनमें से 21 निरणे मुख्यमंत्री के रूप में मैंने लिए, आप कोई भी वहाँ पर देख सकते हैं, और लगातार, चाहे वो शिक्षा का विशे हो, चाहे नोकरियों का विशे हो, चाहे हमारे बच्चों के लिए छात्रावास का विशे हो, चाहे हमारे बच्चों को पॉरें स्कॉलर्शिप देने का विशे हो, चाहे IS, IPS का ट्रेनिंग देने का विशे हो जो जो मांगे बवन राओ जी आपने अपने अधिवेशन में की वो सारी मांगों को सरकार के माध्यम से मंजूर करके हमने उस समय उसके शासंद्रने निकाले और मैं आपको फिर एक बार याश्वस्त करना चाहता हूं कि आदरनिया हमारे मुक्यमंत्री शिंदे जी के नित्रुतों में जो हमारी सरकार आई है ये सरकार निश्चित रूप से OBC के हितों की रक्षा करेगी और OBC के लिए जो निर्णे आपने अप्यक्षित किये हैं वो निर्णे हम लेंगे कुछ समय पहले जैसे OBC के राजनितिक आरक्षन की बात हुई थी तो मैंने नाखपुर में ये कहा था कि मैं सरकार में आऊंगा और अगर चार मैने में ये OBC का राजनितिक आरक्षन बापिस नहीं आया तो राजनितिक सन्यास ले लूँगा ये कहने वाला मैं वेक्षी था और मुझे खुशी है और मैं उसका कोई क्रेडिट ने लेना चाहता सबने मिलकर प्रयास किया लेकिन ये OBC का राजनितिक आरक्षन ये यहां पर वापिस आया और अभी उसमें बहुत कुछ करने की जरूत है और आने वाले दिनों में वो करके हम निश्चित रूप से दिखाएंगे और OBC समाज को नयाय मिले इसके लिए जो जो सिजे करने के आवशक्ता है वो की जाएगी मुझे इस बात के खुशी है कि वैसे तो देश के प्रधान मंत्री को कोई जाती नहीं होती वो तो सबके होते लिकिन एक सयोग है कि आज देश के प्रधान मंत्री जी भी वैम OBC है और OBC की समश्याओं के बारे में जानते है और जैसा कफिल पाटिल जी ने कहा पहली बार देश में 40 प्रतिशत मंत्री ये OBC समाज से आज केंदर के मंत्री मंडल में है और निश्चित रूप से मेरा विश्वास है जैसे OBC के बारे में जो सववधानिक दरजा OBC आयोक को देने की बात थी इसको मोदी जी ने पूरा कि हमारे बच्चों को All India कोटा में डॉक्टर बनने के लिए आरक्षन नहीं मिलता था कितने सालों से मांग थी हम संगर्श करते थे बापन राव जी कितना संगर्श हुआ लेकिन उस मांग को भी आधरनिय मोदी जी ने पूरा किया अब All India कोटे में भी हमारे OBC बच्चे लिकिन हम सब लोग मिलकर इस मंच के उपर OBC हित के लिए एकत्रित आये हैं और मेरा विश्वास है कि ये जो सारी चीज़े आपने रखी है हमारे मुख्यमंत्री जी भी आने वाले हैं उनसे भी मेरी बात्चेत हुई है अब कुछ मुख्यमंत्री जी का प्रेरोगेटी होत हम लोग यहां पर काम करेंगे और आपके इन सारी बातों को आगे ले जाने का काम हमारी सरकार के माध्यम से होगा वैसे भी भवंद्राओ जी इतने सालों से तुकि आप नाकपूर से आप जानते हैं मैं सोहम इतने सालों से नाकपूर से लगातार जीता आया हूँ और आज राजनीती में 30 साल मुझे हुए है और इन 30 सालों में मैं इसलिए बार-बार विजय हो पाया क्योंकि जहां से मैं चुनकर आता हूँ वहां तो सारे OBC है OBC लोगों ने ही देवेंदर फटने इसको बनाया है देवेंदर फटने इसको वोट दिया है देवेंदर फटने इसको चुनकर लाया है तो ये तो मेरी जिम्मेदारी बनती है कि OBC के सम्मान में जो भी चीज़े हो उसमें हम पुरजोर ताकत के साथ उत्रे मैं आज के इस मोखे पर आपको इतने अश्वस करना चाहता हूँ हम सब आपके साथ में जो निर्णे आप करेंगे हमारी शमता के अनुसार हम उन निर्णे के पीछे खड़े होकर उन निर्णे को इंप्लिमेंट करने के लिए पूरी कोशिश करेंगे आपने इस राष्ट्री अधिवेशन में हमें निमंत्रित किया इसलिए आपका अभार व्यक्तरता हूँ मैंने आपके निवेदन किया था कि मुझे जल्दी जाना है आपने उसकी भी पर्मिशन मुझे दी इसलिए आपका अभार व्यक्तरते हुए अपने शब्दों को विराम देता हूँ जय ओबिसी जय ओबिसी J.O.B.C.